Guys, you are welcome to my channel S L Teaching.
Hello दोस्तों, तो कैसे हैं गाइस? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो गाइस आज मैं आपको एक और सेशन में आपको स्वागत करता हूँ। और गाइस आज हम देखेंगे क्लास -9th का चैप्टर नंबर 11 का, 11 मतलब एक्सरसाइज 11.1 का क्वेश्चन नंबर 6, और इसका आज हम सॉल्यूशन भी बताएंगे। ठीक है गाइस, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया हम पहले पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन दिया गया हमें कि an isosceles triangle has perimeter 30 centimeter and each of the equal sides is 12 centimeter. Find the area of the triangle. और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो चैप्टर है इसका नाम है Heron's Formula. और हमें यहाँ पर दिया गया है कि एक आइसोस्केलस ट्रायंगल है, ठीक है, जिसका कि पेरीमीटर हमें 30 सेंटीमीटर दिया गया है। और आइसोस्केलस ट्रायंगल का मतलब आपको पता है दो साइड्स इक्वल होना होगा उसका, और इसका जो इक्वल साइड का जो लेंथ दिया गया हमें 12 सेंटीमीटर। देखिए ये रहा ये वाला ट्रायंगल आइसोस्केलस ट्रायंगल जिसमें 12 12 है उसका साइड, और यह बेस तो पता नहीं, हमें इससे निकालना पड़ेगा। ठीक है, हम इसे ए मानते हैं और इसे बी मानते हैं और इसे सी मानते हैं। ठीक है दोस्तों, सो हमें ए कितना दिया गया है हम इसे लिखेंगे। सो हमें पेरीमीटर मतलब एरिया निकालना है ना, Heron's Formula के लिए हमें एरिया के लिए हमें ए बी और सी तीनों की वैल्यू हमें चाहिए। सो हम पहले ए लिखते हैं यहाँ पर। सो हमें ए का वैल्यू दिया गया है 12 सेंटीमीटर और हमें बी का वैल्यू भी दिया गया है जो कि है 12 सेंटीमीटर। क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं आइसोस्केलस में दो ही ट्रायंगल, दो साइड्स इक्वल होते ही हैं। ठीक है, और हमें सी का पता नहीं, सो हमें सी निकालना है। ठीक है दोस्तों, सो सी कैसे निकालेंगे, और हमें पेरीमीटर भी दिया गया है, सो उसे लिख लेते हैं पेरीमीटर। पेरीमीटर हमें कितना दिया गया है 30 सेंटीमीटर। ठीक है दोस्तों, एक ट्रायंगल का पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, थ्री साइड का सम, यानी कि A plus B plus C equal to perimeter होता है। ठीक है, इक्वल टू पेरीमीटर होता है कि नहीं। ठीक है दोस्तों, अब हमें ए का वैल्यू दिया गया है, बी का वैल्यू दिया गया है, सो इसे पुट कर देते हैं। सो हमें ए का वैल्यू कितना दिया गया है, बारह, प्लस बी का वैल्यू हमें कितना दिया गया है, वही बारह, प्लस सी कितना दिया गया है पता नहीं, सो हम सी को सी ही लिख लेते हैं, ठीक है, छोटा सा सी होगा ये, ठीक है, यहाँ पर कुछ इस तरह सा हम दे देंगे। ओके, समझ गए। अब पेरीमीटर हमें कितना दिया गया है, तीस, मतलब थर्टी सेंटीमीटर। ओके, ये हमें दिया गया है। अब क्या करेंगे हम, थोड़ा ध्यान दीजिए आप दोस्तों। सो ट्वेल्व ट्वेल्व कितना हो रहा है हमारा, देखिए twelve plus twelve is equal to twenty four centimetre plus C equal to कितना होगा हमारा बच्चों, thirty centimetre. So C equal to कितना आ जाएगा हमारा, सी इक्वल टू हमारा आ जाएगा thirty centimetre minus twenty four centimetre. Okay okay, so आपका सी कितना निकल के आ जाएगा, आपका सी निकल के आएगा हमारा सिक्स सेंटीमीटर। सो हमें ए मिल गया, ठीक है, हम यहाँ पर फिर से लिख लेते हैं। सो हमें ए मिला ट्वेल्व सेंटीमीटर, बी मिला ट्वेल्व सेंटीमीटर और सी भी मिला हमें कितना, सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। ओके, सो अब हम क्या करेंगे, एस निकालेंगे ना, ठीक है। सो अब एस क्या होगा कि S equal to A plus B plus C by two होता है। सो हमें A plus B plus C का वैल्यू कितना दिया गया है, थर्टी सेंटीमीटर दिया गया है। सो हम थर्टी को डायरेक्ट डिवाइडेड बाई टू कर देंगे। So thirty by two equal to fifteen. हम एस क्यों निकालेंगे, एस इसलिए हम निकालेंगे क्योंकि हमें Heron's Formulae से अगर एरिया को निकालते हैं उसमें एस की बहुत ही बड़ी आवश्यकता होती है, इसलिए हम एस को निकालेंगे। सो हम यहाँ पर लिखेंगे कि बाय यूजिंग, बाय यूजिंग, तो दोस्तों बाय यूजिंग Heron's Formula हमें क्या मिलता है, root over of S into S minus A into S minus B into S minus C, ठीक है। हम यहाँ पर वैल्यू सिर्फ पुट करेंगे और यहाँ पर एस का वैल्यू हमें कितना मिला, पंद्रह, पंद्रह माइनस बारह और बारह और फिर पंद्रह माइनस बारह, फिर पंद्रह माइनस छः, ठीक है। तो इसका जो वैल्यू निकल के आएगा हमें कितना मिल जाएगा कि पंद्रह इंटू तीन निकल के आएगा इंटू फिर से वही तीन निकल के आएगा इंटू नौ। अगर हम इसे करते हैं रूट ओवर तो हमें मिलेगा नाइन रूट फिफ्टीन। ओके दोस्तों, सी एम स्क्वायर। तो दोस्तों यही है इस क्वेश्चन का आंसर। तो गाइस यहीं पर होती है आज की ये वीडियो की समाप्ति। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बता देना। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो please like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, subscribe कर दीजिए हमारे चैनल S. L. Teaching को। फिर मिलता है अगले किसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे S. L. Teaching के साथ। जय हिंद, जय भारत।